ऐसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Money9। शाम के सात बज चुके हैं। Money Central में आपका स्वागत है। मैं हूँ शुभम शंकधर। मेरे साथ स्टूडियो में Money9 के एडिटर Anshuman Tiwari जी जुड़ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। आज सबसे बड़ी खबर क्या है?
शुभम, Money Central में आपका भी स्वागत है और दर्शकों का भी स्वागत है। आज हमारे पास जो कल रात की सबसे बड़ी खबर है, अमेरिका में रिकॉर्ड महंगाई और इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय बाजार में, में ब्याज दर बढ़ने की और मंदी की आशंकाएं, इसे हम समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन इसके अलावा दुनिया की कूटनीति, ऊर्जा नीति और अर्थनीति मिलकर मिलकर एक नए किस्म का, का घटनाक्रम बना रही हैं जो कि मध्य पूर्व में हो रहा है। उसे भी हम गहराई से समझने की कोशिश करेंगे कि क्या आने वाला समय कच्चे तेल की और ज़्यादा महंगाई का है या फिर कच्चे तेल की कीमतों में कमी होगी और भारत जैसी तमाम अर्थव्यवस्थाओं को उसका लाभ मिलेगा।
बिल्कुल, कच्चे तेल की कीमतों पर कमी होगी या बढ़ोतरी होगी, दो धड़े बट गए हैं, दोनों के अपने तर्क हैं, लेकिन इस बीच कुछ बहुत महत्वपूर्ण घट रहा है, उस पर आज Money Central में चर्चा होगी। मुद्दे और भी हैं, और कौन से मुद्दे हैं उसके लिए आप देखिए ऑन the show. शुरुआत आज होगी अमेरिका की महंगाई से। चर्चा का मुद्दा होगा कि क्यों नहीं थम रही अमेरिका में महंगाई, क्यों चीन पर बढ़ रही भारत की निर्भरता, Biden के अरब दौरे में क्या छुपा है, होटल रेस्टोरेंट में खाना हो सकता है महंगा, इस पर Money9 की स्पेशल रिपोर्ट है, खराब हो गई Bad Bank की बोहनी और क्रिप्टो एक्सचेंज पर लगे बड़े गंभीर आरोप। क्या आरोप हैं ये भी आज आपको Money Central में हम बताएंगे। शुरुआत अमेरिका की महंगाई से। महंगाई काबू करने के लिए अमेरिका में लगातार ब्याज दरों को बढ़ाया जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद महंगाई कम होने का नाम नहीं ले रही। जून के दौरान तो महंगाई अमेरिका में इकतालीस साल की रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंच गई। जून में ये दर नौ दशमलव एक फीसद की रही है। महंगाई दर में बढ़ोतरी के बाद अमेरिका में ब्याज दरों में और तेज इजाफा होने की आशंका बढ़ गई है और महंगा कर्ज आर्थिक मंदी को और बढ़ावा दे सकता है। यही वजह है कि बुधवार को अमेरिकी शेयर बाजार भारी गिरावट के साथ बंद हुए। डॉलर इंडेक्स बीस साल की ऊंचाई पर बना हुआ है और इसी उसमें तेजी की संभावना लगातार बढ़ती जा रही है। सर, महंगाई के लिए जो कर्ज, महंगे कर्ज की वैक्सीन थी, क्यों वो नाकाम साबित हुई महंगाई को रोकने में?
शुभम, हमेशा जब कर्ज में बढ़ोतरी की जाती है, ब्याज दरों में बढ़ोतरी की जाती है, तो बाजार पर उसका असर एक लैग इफेक्ट के साथ आता है, एक लंबे समय की अवधि के बाद आता है। महंगाई के कल के जो आंकड़े आए अमेरिका के, के उन आंकड़ों ने में कई सारी चौंकाने वाली चीज़ें हैं और जो हमें आने वाले समय में फेडरल रिजर्व के और ज़्यादा आक्रामक होने की और ज़्यादा एग्रेसिव होने की तरफ इशारा करती हैं। ये महंगाई तीन चार प्रमुख चीज़ों के कारण बढ़ी है। सबसे महत्वपूर्ण है किराए, रेंट्स। पूरे अमेरिका में किराए बढ़ रहे हैं, रेंट्स बढ़ रहे हैं, जो कि अप्रत्याशित है। आमतौर पर इस तरीके की बढ़ोतरी नहीं होती। इसका मतलब है कि बाजार में डिमांड है हाउसिंग की और इसके कारण किराए बढ़ रहे हैं, जो हमें सीधे रिफ्लेक्ट होते दिखाई पड़े। अमेरिका की फूड inflation लगभग 42 साल की सर्वोच्च स्तर पर है। यानी अमेरिका में खाद्य महंगाई जो आमतौर पर एशिया के देशों की मुसीबत रहती है वो अमेरिका में भी मौजूद है, इसलिए वहाँ की कोर inflation अभी भी बहुत रिजिड लेवल पर बनी हुई। और तीसरा, गैसोलीन प्राइसेस या ऑयल और एनर्जी के प्राइसेस और गैस, नेचुरल गैस के प्राइसेस, ये तीनों चारों चीज़ें ऐसी हैं जिनका सीधा असर ब्याज दरों में बढ़ोतरी से से इन पर सीधा असर नहीं पड़ता, इसमें लंबा समय लगता है। दूसरी चीज़ ये कि अमेरिकी अर्थव्यवस्था के भीतर से जो आंकड़े आ रहे हैं वो स्ट्रांग डिमांड के आंकड़े हैं। जैसे अगर आप जॉब का आंकड़ा देखिए, उम्मीद ये थी कि जॉब्स में कम क्या का आंकड़ा इस बात को रिफ्लेक्ट करेगा कि बाजार में मांग कम हो रही है, तो अभी अर्थव्यवस्था में वैसी मांग नहीं कम होती नहीं दिखाई दे रही है जो महंगाई को कम करने में मदद कर सके। और इसलिए अमेरिका की राष्ट्रपति के लिए, वहाँ की राजनीति के लिए ये बढ़ती महंगाई बड़ी चिंता का विषय है। बहुत सारे बयान कल ये कहे गए का इस तरीके के आए, उम्मीद जारी की गई आ, लोगों की तरफ से, खासतौर से पॉलिटिकल लीडर्स की तरफ से कि ये पीक आउट हो रही है महंगाई, ये आखिरी चरण है, इसके आगे शायद नहीं जाएगी। लेकिन अभी कहना मुश्किल है क्योंकि अगर आप महंगाई के आंकड़ों को भीतर से देखें, फूड प्राइसेस में, एनर्जी प्राइसेस में, में और रेंट में, तो ये बढ़ोतरी इतनी जल्दी थमती दिखाई नहीं दे रही है।
महंगाई इकतालीस साल की ऊंचाई पर है, आप कह रहे हैं कि पीक आउट होने की बातचीत शुरू हो गई है, तो क्या ब्याज दरों में बढ़ोतरी होगी, नहीं होगी? होगी तो कितनी तीखी होगी
संभावना तो शुभम ये कि ब्याज दरों में अचानक इमीडिएट कोई बड़ी बढ़ोतरी हो सकती है अगले दो तीन दिनों में, अगर सामान्य साइकिल से फेडरल रिजर्व बाहर निकलेगा जो अपने नॉर्मल समीक्षा चक्र में चलता है रिव्यू साइकिल से। और इस बार तो 100 बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी की संभावना दिखाई दे रही, क्योंकि 75 बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी तो इससे पहले भी हो चुकी है। और अभी पड़ोस की अर्थव्यवस्था कनाडा ने कल हंड्रेड हंड्रेड बेसिस पॉइंट की बहुत तेज बढ़ोतरी ब्याज दर में की, लगभग एक फीसदी की बढ़ोतरी की है।
बढ़ोतरी?
महंगाई अमेरिका की महंगाई का डबल डिजिट में पहुंचती, जो सत्तर अस्सी का फिनोमेना था, डबल डिजिट की में महंगाई दर पहुंच पहुंच गई थी। पूरी कोशिश होगी फेडरल रिजर्व की और व्हाइट हाउस की कि अमेरिका में महंगाई की दर को कम से कम इसके आगे और ना जाने दिया जाए, दस फीसदी की तरफ ना जाने दिया जाए। इसलिए फेडरल रिजर्व और ज़्यादा आक्रामक और ज़्यादा आक्रामक ढंग से कदम उठाएगा, इस बात की पूरी संभावना है। अगर आप बॉन्ड बाजार का यील्ड कर्व देखें, उसकी डीपनेस देखें, उसकी गहराई देखें, शेयर बाजार के रिएक्शन देखें, मॉनेटरी मार्केट के रिएक्शन देखें, तो वे सब बता रहे हैं कि फेडरल रिजर्व की तरफ से 75 से 100 बेसिस पॉइंट या कि 100 बेसिस पॉइंट की एक और बड़ी और तेज ब्याज दर बढ़ोतरी हमारे सर पर खड़ी हुई है।
फिर इसका असर सर भारत पर क्या होगा? अगर एक तरफ महंगाई है, दूसरी तरफ ब्याज दरें और तेज़ी से बढ़ेंगी, भारत पर इसका क्या असर होगा?
भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए अमेरिका की महंगाई बिल्कुल अच्छी खबर नहीं है। उसकी बड़ी सबसे बड़ी वजह यह है कि अमेरिका में डॉलर इंडेक्स 20 साल की ऊंचाई पर है और हम Money Central में लगातार इस बात पर चर्चा कर रहे हैं कि भारतीय रुपए की कमजोरी की एक बड़ी वजह डॉलर की मजबूती है और बाकी दुनिया की अन्य मुद्राओं में की की कमजोरी की वजह भी डॉलर की मजबूती है। महंगाई ने कल से इस बात की संभावना बढ़ा दी कि ब्याज दरों में तेज बढ़ोतरी होगी। ब्याज दरों में तेज बढ़ोतरी का मतलब है डॉलर का और ज़्यादा मजबूत होना।
मजबूत होना,
तो पहली चीज़ तकनीकी तौर पर भारतीय रुपया और कमजोर होगा। आज भी भारतीय रुपए में हमको गिरावट दिखाई दी, यानी रिजर्व बैंक जो भी प्रयास, जो भी फायर फाइटिंग, जिस भी तरीके तरीके के की कोशिशें कर रहा है रुपए की गिरावट को थामने के लिए, वो सारी कोशिशें कल अमेरिका के महंगाई के आंकड़े ने उन पर सब पे पानी फेर दिया, ब्याज दरों में बढ़ोतरी की संभावना बना दी।
पानी कर दिया,
दूसरी बड़ी दबा, बड़ा दबाव जो रिजर्व बैंक पर इस फैसले के बाद होगा कि अगर 100 बेसिस पॉइंट के आसपास या 75 से 100 बेसिस पॉइंट के आसपास की ब्याज दर की बढ़ोतरी अमेरिका में होती है तो भारत में भी बहुत तेजी से रिजर्व बैंक को ब्याज दर बढ़ाना होगा ताकि रुपए को सपोर्ट मिल सके और विदेशी निवेशक जो भारतीय बाजार से लगातार निकल रहे हैं उन्हें कम से कम भारत में थोड़ा आर्बिट्राज, थोड़ा तो बेहतर रिटर्न देने की की गुंजाइश दी जा सके।
बढ़ानी पड़ेंगी,
तो अमेरिका की महंगाई वापस लौटकर भारत के मौद्रिक सिस्टम में, भारत के के विदेशी मुद्रा सिस्टम में और भारत की अर्थव्यवस्था पर गहराई से प्रभावित करेगी और ब्याज दरों में एक सीमा से अधिक भारत में बढ़ोतरी, भारत की वैसे भी रिकवरी बहुत धीमी है, फ्लेजलिंग है, हमारे पास अभी बहुत अच्छे आंकड़े नहीं हैं ग्रोथ के, उनको असर करेगी। तो इसलिए और इसके साथ अमेरिका में आ, में महंगाई के इकतालीस साल के रिकॉर्ड स्तर पर होने का मतलब है कि पूरी दुनिया में ब्याज दरों में बढ़ोतरी का एक और बड़ा साइकिल आएगा।
साइकिल देखने को मतलब
विस्तार हम लोग विस्तार से इस पर चर्चा इकोनॉमिकम में कर रहे हैं कि कहां कहां कितनी ब्याज दरें बढ़ी और पूरी दुनिया में फिर एक दौर ब्याज दरों में बढ़ोतरी का आने वाला है।
कर चुके हैं हम। बिल्कुल इसी मुद्दे पर इस बार विस्तार से अंशुमान जी इकोनॉमिकम में समझा रहे हैं कि पूरी दुनिया में ब्याज दरें बढ़ने का, महंगाई का, मंदी का क्या आकलन है, क्या गुंजाइश है, क्या आशंकाएं हैं। तो इस बार रविवार को सवा ग्यारह बजे आप इकोनॉमिकम देखना ना भूलें। भारत और चीन के बीच व्यापार लगातार बढ़ता जा रहा है। ऐसी संभावना जताई जा रही है कि लगातार दूसरे वर्ष ऐसा होगा जब दोनों देशों के बीच व्यापार 100 अरब डॉलर से ज़्यादा हो सकता है। इस साल जनवरी से जून के दौरान दोनों देशों के बीच सड़सठ अरब डॉलर से ज़्यादा का व्यापार हो चुका है। सर, क्या चीन पर भारत की निर्भरता लगातार बढ़ती जा रही है, क्योंकि इस व्यापार में पड़ना तो चीन का ही भारी है?
हाँ, और चीन का भारी और चीन से आयात में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। जो आंकड़े हमारे पास हैं वो चीन का निर्यात भारत को करीब करीब पिछले साल की इसी अवधि की तुलना में साढ़े चौंतीस परसेंट, करीब लगभग पैंतीस फीसदी ऊपर गया है। और जबकि भारत का निर्यात चीन को गिरा है, केवल नौ दशमलव पाँच सात बिलियन बिलियन डॉलर रहा है, यह करीब पैंतीस फीसदी की गिरावट दिखाता है। तो जितना आयात भारत का चीन से बढ़ा है उतना ही भारत का चीन को निर्यात घटा है। और चूंकि आयात निर्यात भारत से केवल 10 बिलियन डॉलर के आसपास का है और आयात बहुत बड़ा है, सत्तावन अट्ठावन बिलियन डॉलर के आसपास का है, तो ह्यूज trade डेफिसिट है, करीब सैंतालीस अड़तालीस बिलियन डॉलर का trade डेफिसिट भारत और चीन के बीच है।
बढ़ा है,
ये सब तमाम उन कोशिशों के बावजूद है जो जो हमने हाल फिलहाल में देखी हैं। लेकिन मंदी के बीच, जबकि भारतीय अर्थव्यवस्था में मंदी है, गिरावट है, मांग कम है, इसके बाद भी भारत के लिए चीन से चीन पर निर्भरता कम करने के प्रयास फिलहाल कामयाब होते नहीं दिख रहे हैं।
नहीं दिख रहा है बिल्कुल। और आत्मनिर्भरता की सारी बात तब बेमानी लगने लगती है जब चीन के आयात पर हमारी आत्मनिर्भरता बढ़ती दिखती है।
अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन मध्य पूर्व यात्रा पर निकल गए हैं और यात्रा के दौरान सऊदी अरब जाकर प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के साथ भी मुलाकात करेंगे। माना जा रहा है कि प्रिंस से मुलाकात के दौरान बाइडेन कच्चे तेल का उत्पादन बढ़ाने का आग्रह कर सकते हैं और सऊदी अरब ने उत्पादन बढ़ाने का आग्रह माना तो तेल के बाजार की मौजूदा सूरत बदल सकती है। हालाँकि तेल उत्पादन बढ़ाने के लिए saudi prince को मनाना बाइडेन के लिए कड़ी चुनौती होगी। और इस बीच जब हम ये बातचीत कर रहे हैं तो ब्रेंट क्रूड का भाव अब 100 के ठीक ठाक नीचे आ गया है, सत्तानवे डॉलर पर कारोबार कर रहा है। सर, क्या सऊदी अरब तेल का उत्पादन बढ़ाएगा?
ये इस बार इस आ, आज के आ, की चर्चाओं की और पूरी दुनिया की निगाह में सबसे बड़ी खबर है। उसकी वजह यह है कि जो बाइडेन बहुत सारे राजनीतिक घटनाक्रमों और कूटनीतिक घटनाक्रम और अपने पुराने अनुभवों को पीछे खिसकाकर सऊदी अरब से बा, बात करने जा रहे हैं। सऊदी अरब के सुल, के सुल्तान एमबीएस जिनको कहा जाता है आमतौर पर, उनके पास दुनिया में मंदी, महंगाई और कच्चे तेल की कीमतें रोकने की एक बड़ी चाबी है। सबसे बड़ी को और अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन के राजनीतिक भविष्य, क्योंकि अमेरिका में आ, में चुनाव की तैयारियां शुरू हो गई हैं, पा, पार्टी के अंदर नॉमिनेशन की, डेमोक्रेटिक पार्टी में नॉमिनेशन की प्रक्रिया शुरू हो गई और अगर महंगाई कम नहीं हुई तो अमेरिका के आ, अमेरिका की राजनीति में जो बाइडेन के लिए मुश्किलें बढ़ती जाएंगी। मोहम्मद बिन सलमान सऊदी अरब के पास इस समय क्षमता है कि यदि वो अपने उत्पादन में थोड़ी भी बढ़ोतरी कर दे, क्योंकि उनके पास एक कैपेसिटी है जिसको बढ़ाकर वो आगे ला सकते हैं, तो शायद अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में कमी आए। लेकिन अमेरिका के विशेषज्ञ भी, व्हाइट हाउस के सूत्र भी और पूरी दुनिया के विशेषज्ञ मानना ऐसा होने की गुंजाइश लगभग ना के बराबर है। इसमें दो तीन बड़ी वजह हैं। जो बाइडेन ने वाशिंगटन पोस्ट में अपना एक ऑपिड भी लिखा है जाने से पहले कि वो सऊदी अरब क्यों जा रहे हैं, क्योंकि सऊदी अरब अमेरिका अमेरिका के राष्ट्रपति की यात्रा पिछले रिश्तों को देखते हुए थोड़ा चौंकाने वाली थी। दो तीन बड़ी वजह हैं। पहली चीज़ तो ये कि बाइडेन को बहुत कोशिश करनी पड़ेगी आ, सऊदी अरब को रूस से दूर करने में, और इसीलिए कल क्रेमलिन ने यह बयान भी जारी किया, क्रेमलिन की तरफ से बयान भी जारी किया गया कि बाइडेन और सऊदी अरब की मुलाकात की मुलाकात से से रूस और सऊदी अरब के रिश्तों पर असर नहीं पड़ना चाहिए, यह असर नहीं पड़ेगा।
नहीं पड़ेगा,
दूसरी चीज़, सऊदी अरब इस समय पूरी दुनिया के तेल बाजार के बाजार के में कीमतों के नियंत्रण में है और किसी भी तरह से औसत कीमत सऊदी अरब 100 डॉलर पर बैरल से नीचे नहीं जाने देना चाहता है, कि उसे पता है कि ओपेक के बाकी देश तेजी से उत्पादन नहीं बढ़ा सकते। दूसरी बात। तीसरी बात यह कि जब जो बाइडेन जिस उद्देश्य से वहां जा रहे हैं, हालांकि उद्देश्य कुछ और भी हो सकते हैं, पर दुनिया उसे तेल की कीमतों से जोड़कर देख रही, जिस उद्देश्य से जा रहे हैं उससे पहले अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में थोड़ी गिरावट शुरू हो गई और इसलिए उनकी कोशिशों को और ज़्यादा धक्का लगेगा, क्योंकि ये कीमतें देखने के बाद सऊदी अरब शायद इस बात पर तैयार हो कि वो अपने उत्पादन में बढ़ोतरी करेगा, क्योंकि अरब देश हर हाल में 100 और 110 डॉलर के आसपास की ओपेक देश हम आप कहें तो कच्चे तेल की कीमत वहां रखना चाहते हैं।
बिल्कुल
ये एक जद्दोजहद है और इस जद्दोजहद में, में आ, आ, अमेरिका की महंगाई कम करना, दुनिया की महंगाई कम करने की चाबी सऊदी अरब के पास है।
सऊदी अरब
और सऊदी अरब अगर अमेरिका के साथ तेल की महंगाई कम करने के अभियान में मदद करता है तो फिर धुरी फिर बदलेगी। रशिया के साथ अभी तक सऊदी अरब की ने अपनी मित्रता के साथ ओपेक देशों को इस बात तरह से लीड किया है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतें बराबर ऊंची बनी रहें।
सर, इस बीच पुतिन भी तेहरान की यात्रा पर हैं, क्या इसके तार भी इसी यात्रा से, इसी मीटिंग से जुड़े हैं?
पुतिन की चुनौती दूसरी, पुतिन पहली बार पूरे युद्ध के बाद तेल की राजनीति को लेकर बेहद परेशान दिख रहे हैं और ये बात व्यवहारिक रूप से अगर आप बाजार में देखें तो दिख रही है। उसकी दो बड़ी और महत्वपूर्ण वजह हैं। पुतिन के दो महत्वपूर्ण दोस्त हैं तेल की दुनिया में, एक ईरान और एक वेनेजुएला। पुतिन ने जिस तरह से तेल के प्राइस कट करके और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सैंक्शंस को बाईपास करके चीन और भारत जैसे देशों को तेल बेचना शुरू किया, उसको जवाब देने के लिए ईरान और वेनेजुएला आगे आ गए। वेनेजुएला ने अपने ब्रेंट से, ईरान ने अपने ब्रेंट से अपने crude की कीमत करीब 10 से 12 डॉलर पर बैरल कम कर दी। चीन ने इसमें सुनते हैं बड़ा सौदा किया है। वेनेजुएला और अमेरिका के बीच जो रिश्ते खराब थे वो भी अब ठीक होने की कोशिश में है, क्योंकि अमेरिका को अंतर्राष्ट्रीय बाजार में तेल की सप्लाई चाहिए। तो जो अमेरिका की आखिरी कंपनी है जो जो वेनेजुएला में काम कर रही है शेवरॉन, वहाँ की सरकार से बातचीत कर रही है उत्पादन बढ़ाने के लिए। तो अब क्या है कि सस्ता तेल बेचने वाला जो ब्लॉक है, जो सस्ते तेल के ब्लॉक में ईरान, वेनेजुएला और आ, रशिया है, इनमें आपस में प्रतिस्पर्धा शुरू हो गई कि कौन कितना सस्ता तेल बेच सकता है।
रशिया। बेशक
और दूसरी तरफ उसके पैरेलल एक ओपेक का ब्लॉक है जो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में ब्रेंट की कीमतों को ऊंचा रखना चाहता है। तो पुतिन की ये कोशिश है कि कम से कम ईरान और वेनेजुएला उनके बचे हुए मार्केट को अंडरकट ना करें। कोशिश पश्चिमी देशों की कोशिश ये है कि वेनेजुएला और ईरान अगर बाजार में, में रियायतें मिलें, सैंक्शन हटे और ईरान से, और बाजार में अगर सस्ता कच्चा तेल आने लगे तो कच्चे तेल की कीमतें अस्सी, पचासी, नब्बे डॉलर के आसपास लाई जा सकती है और ओपेक पर दबाव बनाया जा सकता है। इस दृष्टि से पश्चिमी, पश्चिम एशिया या मध्य पूर्व या, या मिडिल ईस्ट, नॉर्थ अफ्रीका, जो भी आप कहें, ये भविष्य की ऊर्जा राजनीति का, का बड़ा एक्सेस बन गया और इसलिए हमें तेल बाजार में तेज उतार चढ़ाव दिख रहा है। कोई भी घटनाक्रम होता है तो तेल नीचे जाता है, फिर उसके बाद तेल बाजार ऊपर जाता है। अब आज कच्चे तेल की कीमतों में जो गिरावट आई वो अमेरिका में कल महंगाई और मंदी के आंकड़ों को देखते हुए आई, क्योंकि इस बात की संभावना है कि अगर ब्याज दरें बढ़ी तो तय है कि अमेरिकी अर्थव्यवस्था में हार्ड लैंडिंग होगी ही होगी। यहाँ से ब्याज दरें बढ़ने के बाद दुनिया और अमेरिका की अर्थव्यवस्थाओं को मंदी में जाने से कोई रोक नहीं सकता।
होगी भी
पर यह मंदी ही Biden Biden की यात्रा के लिए सबसे बड़ी चुनौती है। इस मंदी की तस्वीर दिखाकर मोहम्मद बिन सलमान या सऊदी अरब इस बात से साफ मना कर सकता है कि जब तेल की कीमतें वैसे ही गिर रही हैं तो हम उत्पादन क्यों बढ़ाएंगे।
क्यों बढ़ाएं? सर, फिर ऐसे में कच्चे तेल का आउटलुक आप कैसा देख रहे हैं आने वाले दिनों में, छोटी से मध्यम अवधि का अगर देखें हम?
कच्चे तेल के आउटलुक में अब सऊदी अरब के साथ दो और प्लेयर शामिल हो गए। क्या वेनेजुएला का ऑयल मार्केट में आना शुरू होगा? क्या अमेरिका वेनेजुएला को उतनी, उतना स्पेस देगा कि उसकी, उसका तेल बाजार में आना शुरू हो? और अमेरिका वेनेजुएला का तेल अगर बाजार में आना शुरू होगा तो क्या ओपेक देश अपने उत्पादन में कमी करेंगे या बढ़ोतरी करेंगे?
रूस की कैपिंग बहुत बड़ा सवाल है इस समय। हाँ, जो सवाल हमें अगले पंद्रह दिन एक महीने में पता चलेगा कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में क्या सहमति बनती है रूस के ऑयल की प्राइस कैप करने को लेकर, क्योंकि वहां से तेल बाजार का परिदृश्य स्थापित होगा। बहरहाल मांग के और आपूर्ति के स्तर पर जो टाइटनेस है, जो जो खींचतान है, वो पहले से बनी हुई। कल इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के भी आकलन आए, ओपेक के आकलन भी आए, वो ये बता रहे हैं कि मंदी थोड़ी बहुत आए भी, लेकिन मांग में कोई बहुत बड़ी गिरावट होने की गुंजाइश कच्चे तेल के लेवल पर नहीं है और जो मौजूदा उपलब्ध क्षमताएं हैं उनकी आपूर्ति बढ़ने की भी कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि ओपेक देशों में सऊदी अरब को छोड़कर बाकी देश अप, अपनी पूरी क्षमता से उत्पादन पर बैठे या उनके पास तकनीकी दिक्कतें हैं।
संभावना नहीं है
तीसरी और अंतिम बात यह कि क्यों अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सप्लाई बढ़ने की गुंजाइश नहीं है, क्योंकि अमेरिका की तेल कंपनियां जो बैंकरप्ट हुई थी कोविड के दौरान 20 से 22 के दौरान, उनका तेल उत्पादन भी बाजार से बाहर निकल चुका और बाइडन अपनी कंपनियों को एक सीमा से अधिक फोर्स नहीं कर सकते हैं क्योंकि तेल का उत्पादन बढ़ाने के लिए।
तेल को सस्ता करने के लिए।
तो ये जटिल सिचुएशन तेल के बाजार में दिख रही है।
सर, भारत के विंडफॉल टैक्स का क्या होगा? क्योंकि वो तो पूरी कैलकुलेशन इस पर थी कि तेल के भाव ऊंचे रहेंगे, कंपनियों को फ़ायदा होगा, सस्ता तेल लेते रहेंगे। अब अगर भाव अभी जब हम आप बात कर रहे हैं सत्तानवे डॉलर आ गया है, कल समीक्षा बैठक होनी है, क्या लगता है आपको किस तरफ सरकार आगे बढ़ सकती है?
कंपनियों ने दबाव बनाना शुरू कर दिया है कि विंडफॉल टैक्स को रिव्यू किया जाए, कमी की जाए आ, की जाए और आ, सरकार ने अपनी तरफ से कोई लेवल नहीं दिया था कि किस लेवल से साठ डॉलर नीचे आएगा, ये पता नहीं था। लेकिन अब आ, अगर कच्चे तेल की कीमतें सौ डॉलर से पर बैरल से नीचे आती हैं तो शायद तेल कंपनियों के का दबाव कारगर होगा। अब इस पर निगाहें हमारी होंगी क्योंकि सरकार ने कहा था कि समय समय पर वो इसकी समीक्षा करती रहेगी कि विंडफॉल टैक्स को वापस लेने से आ, आ, कम होने से सरकार को फिलहाल बड़ा नुकसान होगा। सरकार अभी जिस स्थिति में है, जितना कर्ज है सरकार पर, रेवेन्यूज़ में जो शॉर्टफॉल है, अर्थव्यवस्था में स्लो डाउन और मंदी की स्थिति गहराने की गुंजाइश दिखाई दे रही, ऐसी स्थिति में सरकार को एक नया स्रोत टैक्स उबारने का मिला है, टैक्स निकालने का मिला है, उसे शा, शायद सरकार इतनी जल्दी छोड़ना नहीं चाहेगी। करीब करीब पचानवे हज़ार से एक लाख करोड़ रुपए साल में इस विंडफॉल टैक्स से आ, तेल कंपनियों के पास आएंगे।
छोड़ना नहीं चाहिए,
पहली चीज़ ये कि सरकार तेल कंपनियों के दबाव को के सामने ये भी आईना रख सकती है कि आपके ग्रॉस रिफाइनिंग मार्जिन्स अभी भी काफ़ी ऊंचे हैं, यानी तेल कंपनियों के पास अभी मुनाफा अच्छा है, उनकी रिफाइनिंग के मार्जिन्स ठीक हैं, तो वो ये बोझ उठा सकती हैं।
मार्जिन बढ़ जून के दौरान थोक महंगाई में हल्की कमी आई है, लेकिन महंगाई दर अभी भी 15 फीसद से ऊपर बनी हुई है। जून में यह दर पंद्रह दशमलव एक आठ फीसद रही, जो मई में पंद्रह दशमलव आठ आठ फीसद थी। खाने का तेल, खाद्य उत्पाद, पेट्रोलियम उत्पाद, बेसिक मेटल, सब्जियों और केमिकल के महंगा होने की वजह से थोक महंगाई पंद्रह फीसद से ऊपर बनी हुई है। सर, ये जो थोड़ी सी कमी दिखी है, क्या ये कमी स्थायी है? आने वाले दिनों में थोक महंगाई में हम और कमी देखेंगे?
थोक महंगाई में अभी बहुत बड़ी कमी नहीं दिखती, क्योंकि आज हम जो आंकड़ा देख रहे हैं और थोक महंगाई को जब भीतर से आप देखने की कोशिश करें, वीट की inflation अभी भी दस फीसदी से ऊपर बनी हुई है थोक बाजार में।
पैडी की की inflation में अभी कमी है क्योंकि खरीफ के सीजन सीजन में आ रहा है। बाकी अगर आप जितने भी देखें सीरियल्स करीब करीब आठ फीसदी के आसपास महंगाई में है, सारे फूड आर्टिकल्स की inflation साढ़े चौदह फीसदी के आसपास बनी हुई है। तो जो अभी थोड़ी बहुत गिरावट हमको दिखाई दे रही है तात, तात्कालिक तौर पर, वो कुछ एक सेगमेंट्स में थोक महंगाई के तौर पर दिखाई दे रही। दूसरी बड़ी बात यह है कि crude पेट्रोलियम और पेट्रोलियम के कीमतों में कमी के बाद भी सतहत्तर से अठहत्तर फीसदी के आसपास की महंगाई दर, थोक महंगाई दर अभी भी जून में हमें कच्चे तेल की कीमतों के कारण और, और पेट्रोल डीजल की कीमतों के कारण दिखाई दे रही है। तो इसलिए थोक महंगाई खुदरा महंगाई में ट्रांसमिट होने में थोड़ा समय लगती, मामूली गिरावट है, लेकिन अभी हमें ये देखना होगा कि बाकी रुपए की कीमत में गिरावट का असर कितना पड़ेगा थोक महंगाई पर, अंतर्राष्ट्रीय बाजार से बढ़ने वाली कीमतों का कितना असर पड़ेगा। इसलिए महंगाई के आंकड़े पर आ, कोई भी निर्णय लेने से पहले सरकार शायद अगले दो तीन महीने तक इसके सेटल होने का इंतजार करेगी।
सर, एफएमसीजी कंपनियों ने जून में कीमतें बढ़ाई हैं, दो तीन बार कीमतें बढ़ने की खबरें आई हैं, क्या आने वाले दिनों में खुदरा महंगाई पर इसका असर दिखेगा?
एफएमसीजी कंपनियों की तरफ से लगातार कीमतें बढ़ाने की खबरें आ रही हैं। जैसे जो खबर रिपोर्ट हो रही है कि हिंदुस्तान लीवर ने बताया जाता है कि फिर से साबुन की कीमतें करीब बढ़ाई हैं तीन से बीस percent across the brand brands जून में। आ, आ, गोदरेज ने अपने कंज्यूमर प्रोडक्ट्स की, रैकिट बेंकिजर ने, विप्रो ने भी अपने उत्पादों की कीमतें चार से उन्नीस परसेंट जून में बढ़ाई हैं। अब अगर आप इन्हें महंगाई के खांचे में, महंगाई के आंकड़े में ले जाकर देखें तो ये सारा कॉस्मेटिक्स का जो बास्केट है ये फिर अगले महीने महंगा हो जाएगा। और यहाँ हमें थोक महंगाई के असर का असर से इसका कनेक्ट दिखता है।
महंगा हो जाएगा।
हमेशा थोक महंगाई में बढ़ोतरी एक महीने दो महीने के लैग के बाद, समय के अंतराल के बाद खुदरा महंगाई में आती है।
आते हैं,
और अभी भी शुभम, खुदरा महंगाई और थोक महंगाई के बीच का अंतर काफ़ी बड़ा है। खुदरा महंगाई सात फीसदी है और थोक महंगाई पंद्रह फीसदी के आसपास है। ये बड़ा गैप है, यानी सात फीसदी की थोक कीमतों की बढ़ोतरी अभी खुदरा कीमतों की बढ़ोतरी में रिफ्लेक्ट नहीं हुई है। भारत की अगर महंगाई को लंबे समय के लिए कम होना होगा तो सीपीआई इस समय शायद हमें उतना अच्छा अच्छी झलक नहीं दिखा सकता, हालांकि वो रिजर्व बैंक की मौद्रिक पॉलिसी का आंकड़ा है। हमें थोक महंगाई में कमी देखनी होगी और अगर थोक महंगाई में निरंतर और बड़ी कमी आती है और वो डबल डिजिट से नीचे आती है तब हम खुदरा महंगाई में कम, में कमी की उम्मीद कर सकते हैं, क्योंकि खुदरा महंगाई में एक कंपोनेंट फूड प्राइसेज या सब्जियों का है, वो तो वेरिएबल है, उसमें चीज़ें बदलती रहती हैं, लेकिन थोक महंगाई में स्थायी कमी की ज़रूरत है और वो नहीं हो रही है, इसलिए हमको कंज्यूमर उत्पादों की कीमतों में लगातार बढ़ोतरी दिख रही है, बावजूद इसके कि मांग में गिरावट है।
देखते हैं, बढ़ोतरी दिख रही है। सर्विस चार्ज में कटौती के बाद उसको नहीं लिया जा सकता रेस्टोरेंट की तरफ से, ऐसी खबरें आने के बाद अगर आप ये मान के बैठे हैं कि अगली बार आप रेस्टोरेंट में जाएंगे तो बिल शायद कम का बनेगा, तो ऐसा नहीं है। ऐसा क्यों नहीं है, ये आपको मनोज कुमार अपनी स्पेशल रिपोर्ट में बता रहे हैं।
रेस्टोरेंट जाकर खाना जेब पर भारी पड़ सकता है। लागत बढ़ने की वजह से रेस्टोरेंट पहले ही मेन्यू में खाने का रेट बढ़ा रहे हैं और अब सर्विस चार्ज को लेकर सख्ती से मेन्यू और महँगा होने की आशंका बढ़ गई है, क्योंकि रेस्टोरेंट संचालक सर्विस चार्ज को भी मेन्यू में जोड़ने पर विचार कर रहे हैं। रिपोर्ट्स की माने तो खाने के तेल, सब्जियों की महँगाई और खाना पकाने के लिए महँगे ईंधन से छह महीने में रेस्टोरेंट्स की लागत 25 फीसद तक बढ़ गई है। खाने का तेल करीब 55 फीसद महँगा हुआ है। ईंधन, सब्जियों और चिकन की महँगाई भी 10 से उनचास फीसद तक बढ़ी है और मेन्यू में दाम बढ़ाकर रेस्टोरेंट ने इन बढ़ी हुई लागत को ग्राहकों से वसूलना शुरू कर दिया है। कई रेस्टोरेंट्स ने खाने का रेट 10 से 15 फीसद तक बढ़ा दिया है। उधर रेस्टोरेंट्स के सर्विस चार्ज को लेकर फिर से विवाद पैदा हो गया है। केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण यानी सीसीपीए ने पिछले हफ्ते रेस्टोरेंट के सर्विस चार्ज को गैर जरूरी बताते हुए आदेश दिया था कि रेस्टोरेंट खाने के बिल में इसे नहीं जोड़ सकते। सीसीपीए ने सर्विस चार्ज वसूलने वाले रेस्टोरेंट के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का निर्देश भी दिया था। लेकिन देश में रेस्टोरेंट्स के संगठन एनआरएआई ने सर्विस चार्ज लगाना रेस्टोरेंट का अधिकार बताया था। एनआरएआई के ट्रस्टी अनुराग कटियार का कहना है कि आईआरसीटीसी जैसी कुछ सरकारी एजेंसियाँ भी सर्विस चार्ज वसूलती हैं। साथ ही हवाई टिकट, सिनेमा टिकट और होटल बुकिंग पर भी अलग-अलग नाम से सर्विस चार्ज वसूला जा रहा है। लेकिन सरकार सिर्फ रेस्टोरेंट इंडस्ट्री पर ही सख्ती कर रही है, जो सही नहीं। हालाँकि रिपोर्ट्स की माने तो उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण के आदेश के बाद रेस्टोरेंट ने सर्विस चार्ज वसूलने का तोड़ ढूंढ लिया है। रेस्टोरेंट अब खाने के रेट में ही सर्विस चार्ज को जोड़ने पर विचार कर रहे हैं। अभी तक सर्विस चार्ज के नाम पर ग्राहकों से खाने के बिल पर औसतन 5 से 18 फीसद सर्विस चार्ज वसूला जा रहा था और इसे भी खाने के बिल में जोड़ दिया तो बिल 10 फीसद बढ़ना तय है। यानी रेस्टोरेंट सर्विस चार्ज वसूले या नहीं, लेकिन ग्राहकों की जेब कटना तय है। Money9 के लिए मनोज कुमार।
फंसे कर्ज की उगाही के लिए बने Bad Bank यानी नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी की पहली डील ही सवालों के घेरे में आ गई है। रिपोर्ट्स की माने तो एनएआरसीएल ने रेनबो पेपर नाम की कंपनी के फंसे कर्ज को अपने अधीन लेने का जो ऑफर किया है वह कंपनी के कुल कर्ज का सिर्फ आठ फीसद हिस्सा है। रिपोर्ट्स में कहा गया है कि रेनबो पेपर्स पर बैंकों का लगभग 1100 करोड़ रुपए का कर्ज है, जबकि एनएआरसीएल की तरफ से 80 से पिचासी करोड़ रुपए का ऑफर दिया गया है। सर, ये तो बोनी ही खराब हो गई Bad Bank की।
Bad Bank की मनी बहुत ख़राब हो गई, अच्छी अच्छी खासी आठ परसेंट के आसपास का रिटर्न है, यानी कि बानवे परसेंट का हेयर कट बैंक के खाते में जाएगा। और ये Bad Bank की शुरुआत इसलिए खराब है क्योंकि Bad Bank का पहला केस था और Bad Bank को एक ऊंचा बार या एक ऊंचा मापदंड तय करना था। कम से कम उतना तो मापदंड तय करना था जितना आमतौर पर अंदाज किया जा रहा था कि Bad Bank फंसे हुए कर्ज उसे दिए जा रहे हैं उसका 10 से 12 फीसदी हिस्सा तो वसूल लेगा, लगभग 10 से 12 फीसदी तो हिस्सा वसूल लेगा और उससे नीचे, ये तो उससे भी नीचे आ गया।
लेगा।
हालांकि सरकार को भी Bad Bank से बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं थी। Bad Bank को केवल इस कोशिश में लाया गया था कि सरकार बैंकिंग सुधार करती हुई दिखाई दे, एनपीए ऑलमोस्ट गिवन अप हैं, बैंक्स प्रोविजनिंग करके उनको अपने अपने खातों से हटा चुके हैं, तो ये बैंकिंग सिस्टम सिस्टम की के लिए मतलब जो मिल जाए लास्ट में उन्हें थोड़ा बहुत उसके हिसाब से थे।
बट्टा
ये सरकार ने जब Bad Bank की गारंटी इशू की थी शुभम, और उस समय जब जो आंकड़े हमारे सामने मिले थे उस हिसाब से सरकार को भी उम्मीद नहीं थी कि 18 फीसदी से ज़्यादा, मैक्सिमम 18 फीसदी की वसूली फंसे हुए कर्जों की Bad Bank के लेवल पर हो सकती है।
होगी। इस अनुमान के साथ Bad Bank लाया गया था
लाया गया था कि 18 से 20 फीसदी की वसूली हो सकती है, लेकिन अब जो शुरुआत हुई है Bad Bank की वो तो 10 फीसदी से नीचे है, यानी अगर सौ रुपए का कर्ज डूबा है तो Bad Bank उसमें से आठ रुपया निकाल कर ला सकता है, इससे ज़्यादा बढ़ोतरी नहीं, इससे ज़्यादा वसूली नहीं कर सकता। और इस लिहाज से भारत का Bad Bank अगर सफल नहीं हुआ तो फिर ये दुनिया में आ, के, के बैड के बैड बैंक्स की तुलना में सबसे खराब परफॉर्मेंस होगा, क्योंकि दुनिया के तजुर्बे Bad Bank को लेकर इतने खराब नहीं हैं। हमने देखा बानवे से सत्तानवे के बीच में स्वीडन का Bad Bank था सेक्यूरम, उसने करीब सत्तासी परसेंट के आसपास रिकवरी की थी। मलेशिया का Bad Bank दानहर्ता बैंक था उसका नाम था, वो करीब अट्ठावन परसेंट की रिकवरी करके लाया था फंसे हुए कर्ज की। कोरिया, थाईलैंड, कोरिया का के Bad Bank ने साठ फीसदी फंसे हुए कर्ज वसूले थे, थाईलैंड ने चालीस फीसदी, इंडोनेशिया ने करीब तेईस परसेंट कर्ज वसूले थे। उनके रेशियो में भारत का Bad Bank तो अपनी शुरुआत में केवल आठ परसेंट कर्ज लेकर वसूली कर पा रहा है।
आठ परसेंट।
तो इससे ये प्रयोग फिर बहुत ज़्यादा उम्मीद जाहिर नहीं करता कि आखिर जो कर्ज डूबे हैं उनकी वापसी हो पाएगी कि नहीं होगी।
बिल्कुल, अगर आप मानिए कि छः लाख करोड़ के कर्ज हैं और अगर इसी हिसाब से आएगा तो, तो 600 करोड़ लाकर आप पूरा एनपीए साफ कर देंगे और बैंकों के हाथ कुछ ज़्यादा नहीं लगेगा। देश की क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज पर एंट्री, मनी लॉन्ड्रिंग और केवाईसी नियमों के उल्लंघन का आरोप लगने लगा है। प्रवर्तन निदेशालय ने जांच में पाया है कि क्रिप्टो एक्सचेंजों ने केवाईसी और एएमएल नियमों की अनदेखी करके अमेरिका, ब्राजील और जर्मनी जैसे देशों से पैसे का लेन देन किया है। जांच में कई और आरोप भी सामने आए हैं। सर, और कौन-कौन से आरोप क्रिप्टो एक्सचेंज पर लग रहे हैं?
जिस बात की आशंका पहले से थी कि Crypto Exchanges के कामकाज में मनी लॉन्ड्रिंग के नियमों का उल्लंघन हुआ है, जो अंतर्राष्ट्रीय पारदर्शिता के नियम हैं वो शामिल नहीं हुए हैं, पर इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण बात ईडी की तरफ से आई आई है उसमें ये मैं भारत के Crypto Exchanges ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर से से अंतर्राष्ट्रीय मनी लॉन्ड्रिंग नियमों का भी वायलेशन किया है और वहाँ से जो पैसा लिया है वो ट्रांसपेरेंटली इसमें नहीं आया है।
Crypto Exchanges ने ने जहाँ जहाँ से जिससे फंड लिया है उसमें आ, में बहुत सारी चीज़ें आर आरबीआई के पास जो रेगुलर फाइलिंग है उनमें डिक्लेयर नहीं की हैं, उनमें बत, उनमें पता नहीं चली। और इस यहाँ से भारत में Crypto Exchanges के लिए अब जांच की और उन सम, उन संभावनाओं, उन आशंकाओं की की पुष्टि की शुरुआत होती है जो शुरुआत से जाहिर की जा रही थी कि भारत के क्रिप्टो कारोबार में सब कुछ पारदर्शी और साफ सुथरा नहीं है। और हमें याद रखना होगा कि रिजर्व बैंक गवर्नर हाल में ही ये बात कह चुके हैं कि क्रिप्टो कारोबार खतरनाक है और जोखिम भरा है, और दुनिया की सारे बड़ी एजेंसियां खासतौर से आईएमएफ बार बार ये कहता रहा है कि क्रिप्टो के कारोबार में पारदर्शिता नहीं है। अभी जांच आगे चलेगी तो शायद हमारे सामने कुछ नए रहस्य निकल कर सामने आएंगे। पर यह सवाल हमेशा शुभम बना रहेगा कि इन Crypto Exchanges को इनके का संचालन तीन साल चार साल तक भारत में होता रहा, इनके विज्ञापन होते रहे, लोग इनमें पैसा लगाते रहे और भारत के नियामकों ने कोई कार्रवाई क्यों नहीं की?
क्यों नहीं की? बिल्कुल। ये था हमारा आज का Money Central. आ, कल फिर आपसे मुलाकात होगी शाम को सात बजे। लेकिन जाते जाते आपको एक जानकारी और, कल हमने बात की थी कि शेयर बाजार में बड़े विदेशी निवेशक तो जा रहे हैं, अब छोटों का जो हौसला है वो भी टूट रहा है, वो भी अब उनका धैर्य भी चुक रहा है। और उसका एक आंकड़ा हमारे पास आया कि म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री का जो टोटल एयूएम है वो जून के दौरान घटकर 35 लाख करोड़ के करीब आ गया है, पैंतीस दशमलव छः चार लाख करोड़ आ गया है, जो 11 महीने में सबसे कम है। एयूएम क्यों करा? क्योंकि शेयर बाजार में गिरावट आई, शेयरों की वैल्यू घटी, तो जो टोटल म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री थी उसका जो एयूएम बचा, उसकी जो कुल वैल्यू बची वो 35 लाख करोड़ के आसपास आ गई है। देखना ये होगा कि अगर ये एयूएम गिरता है, शेयरों में गिरावट ऐसी जारी रहती है, तो क्या छोटे निवेशक इस बाजार से और तेजी से बाहर तो नहीं निकलते हैं? अगर ऐसा होता है तो भारतीय शेयर बाजार के लिए निश्चित तौर पर चिंता की बात है। सर बहुत शुक्रिया आपका जुड़ने के लिए, तमाम खबरों के विश्लेषण के लिए। आप लोगों का भी शुक्रिया। कल शाम को फिर आऊँगा सात बजे Money Central लेकर, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।